हाय एवरीवन, स्वागत आपका चैनल StudyJet में। CRSU और MDU के बीएड एग्ज़ाम से रिलेटेड जो भी आपके डाउट्स हैं उनको क्लियर करने की कोशिश करूंगा। तो जो आपके डाउट हैं, जिस प्रकार कमेंट्स आ रहे थे कि एग्ज़ाम कब तक होंगे, एग्ज़ाम मोड क्या रहेगा, ऑनलाइन होंगे या ऑफलाइन होंगे, एग्ज़ाम पैटर्न क्या रहेगा, एनी फाइव का ऑप्शन होगा या एनी फोर का ऑप्शन होगा, या सब्जेक्टिव होंगे या ऑब्जेक्टिव होंगे, तो शायद यही डाउट आपके होंगे। तो इन्हीं को मैं क्लियर करने की कोशिश करूंगा जितना मुझे मालूम है, जितना जो अलग अलग यूनिवर्सिटीज़ एग्ज़ाम ले रही हैं उसके रिगार्डिंग। तो वीडियो कंप्लीट देखना और इनसे रिलेटेड आप कमेंट मत करना, क्योंकि ये डाउट मैं आपको इस वीडियो में बता दूंगा इनके बारे में, तो और इनसे रिलेटेड आएंगे तो उनका रिप्लाई मैं नहीं दूंगा। तो उम्मीद करता हूँ इससे अलग ही आपके डाउट होंगे। और तो चलिए शुरुआत करते हैं वीडियो की। सबसे पहला डाउट आता है कि एग्ज़ाम कब होंगे, एग्ज़ाम्स कब तक हो सकते हैं। तो जो एग्ज़ाम्स हैं वो आपके टेन परसेंट चांसेस हैं कि अगस्त एंड में कंडक्ट करवाए जाएं, और नाइन्टी परसेंट चांसेस हैं कि आपके जो एग्ज़ाम हैं वो सितंबर में कंडक्ट करवाए जाएंगे। जो आईजी यूनिवर्सिटी है उसके तो अभी मिड ऑफ अगस्त से स्टार्ट हो जाएंगे, और जो बाकी यूनिवर्सिटीज़ हैं वो शायद शायद आपके जो एग्ज़ाम है दस परसेंट, ओनली दस परसेंट चांसेस हैं कि आपके जो एग्ज़ाम है वो अगस्त एंड में हो, और नाइन्टी परसेंट चांसेस हैं कि आपके एग्ज़ाम सितंबर में हो। आप सितंबर मार्केट चलिए, आपके जो एग्ज़ाम है वो सितंबर में कंडक्ट करवाए जाएंगे। बात करें नेक्स्ट डाउट की, वो आता है कि एग्ज़ाम मोड आपका क्या रहेगा, एग्ज़ाम मोड ऑनलाइन होगा या ऑफलाइन होगा। तो देखिएगा, जो भी MDU CRSU के स्टूडेंट्स हैं उनका जो मोड है वो दोनों रहेंगे, दोनों मोड आपको प्रोवाइड करे करवाए जाएंगे यूनिवर्सिटी के द्वारा। ऑनलाइन और ऑफलाइन दोनों मोड आपको यूनिवर्सिटी प्रोवाइड करेगी। ऑनलाइन के लिए जो MDU कंडीशन रखती है कि आपको कोविड की सर्टिफिकेट प्रोवाइड करनी पड़ेगी, लेकिन जो CRSU है वो कोई भी ऐसी वो क्लैरिफिकेशन नहीं मांगती कि आप ऑनलाइन मोड क्यों चूज़ कर रहे हो। MDU ये बात पूछती है कि आप कोविड पेशेंट है या फिर आपकी जो डिस्टेंस है, जो एग्ज़ाम सेंट एग्ज़ाम सेंटर की या कॉलेज की जो दूरी है वो ज़्यादा है या आप अदर स्टेट से बिलोंग कर रहे हैं, तो वो रीज़न मांगती है MDU यूनिवर्सिटी तो। पर जो CRSU है वो कुछ नहीं मांगती। अगर आप ऑनलाइन चूज़ करना चाहें तो ऑनलाइन घर बैठ कर दे सकते हैं, और ऑफलाइन देना चाहें तो आप ऑफलाइन दे सकते हैं। तो दोनों मोड रहेंगे आपके। अब बात करते हैं नेक्स्ट डाउट की।
नेक्स्ट डाउट है कि एग्ज़ाम पैटर्न आपका क्या रहेगा, तो एनी फोर क्वेश्चन रहेंगे या एनी फाइव क्वेश्चन रहेंगे। तो देखिए एनी फाइव क्वेश्चन तो शायद पहले भी होते, शायद नहीं पहले होते ही थे कि एनी फाइव आपको शायद नौ क्वेश्चन होते थे, नौ या आठ इतने क्वेश्चन होते थे, उनमें से एनी फाइव क्वेश्चन करने होते थे। लेकिन अब की बार जो आईजीयू ने जो पैटर्न निकाला है तो उसमें एनी फोर एनी फोर का ऑप्शन प्रोवाइड किया गया है यूनिवर्सिटी के द्वारा कि आपको कुछ क्वेश्चंस मिलेंगे, उनमें से कोई भी चार क्वेश्चन आपको करने हैं। सभी क्वेश्चंस इक्वल नंबर्स के होंगे, बीस नंबर का हर क्वेश्चन होगा आपका, तो बीस नंबर का आपका एक क्वेश्चन होगा, या टोटल अस्सी नंबर का आपका पेपर रहेगा। तो जो भी अस्सी नंबर के होते हैं तो उनमें इस प्रकार का पैटर्न रहेगा। और जो और जो चालीस नंबर का आपका जो पेपर रहेगा उसमें एनी टू का ऑप्शन रहेगा, कोई भी दो क्वेश्चन आपको करने रहेंगे। तो टोटल दोनों क्वेश्चन बीस बीस नंबर के रहेंगे, बीस प्लस बीस चालीस नंबर का आपका पेपर रहेगा। और अस्सी के लिए सभी क्वेश्चन बीस बीस नंबर के होंगे और बीस प्लस बीस के चार क्वेश्चन कोई भी आपको करने रहेंगे। तो ये आपका एग्जाम पैटर्न हो सकता है। शायद सब M D U C R S U दोनों यूनिवर्सिटी चार का ऑप्शन अपनाए या फिर एनी टू का ऑप्शन अपनाए। टू का ऑप्शन चालीस जो टोटल चालीस नंबर का पेपर होता है और एनी फोर का जो टोटल अस्सी नंबर का आपका पेपर होता है उसके लिए यूनिवर्सिटी ये जो एनी फोर या एनी टू का क्वेश्चन का जो मोड है वो अब पैटर्न है वो अपना सकती है यूनिवर्सिटी। अब बात करें नेक्स्ट डाउट की। नेक्स्ट डाउट है कि आपका जो एग्ज़ाम है वो सब्जेक्टिव होगा या ऑब्जेक्टिव होगा। तो अब फ़िलहाल जो यूनिवर्सिटी एग्ज़ाम ले रही है तो उससे यही लग रहा है कि जो आपके एग्ज़ाम है वो सब्जेक्टिव होंगे। सब्जेक्टिव आपको लिखना पड़ेगा, आपको ऑनलाइन मोड चूज़ करेंगे तो भी आपको कैमरा ऑन रखना पड़ेगा आपका फ़ोन का, जो भी यूनिवर्सिटी ऐप या साइट प्रोवाइड करती है उसके थ्रू आपको कैमरा ऑन रखना पड़ेगा जब भी आप लिखेंगे। और अगर आप ऑफलाइन देते हैं तो भी सब्जेक्टिव आपका एग्ज़ाम रहेगा, आपको लिखना पड़ेगा। ऑनलाइन मोड हो चाहे ऑफलाइन मोड हो, दोनों में लिखना है। ऑब्जेक्टिव का कोई ऑप्शन नहीं है अब की बार, शायद कोई भी university objective multiple choice question question नहीं देंगी, सब्जेक्टिव मोड अपनाएंगे यूनिवर्सिटीज़। तो उम्मीद करता हूँ वीडियो आपका कोई भी डाउट नहीं बचा होगा इस वीडियो में, और कोई भी डाउट बच गया हो आपका जो मैंने इस वीडियो में कवर नहीं किया हो तो आप कमेंट सेक्शन में ज़रूर पूछें, नीचे आप कमेंट सेक्शन में पूछ सकते हैं। और वीडियो को लाइक और शेयर ज़रूर कर देना अपने फ्रेंड्स के साथ, ताकि उनके भी जो भी डाउट्स हैं वो क्लियर हो सकें। तो मिलते हैं नेक्स्ट इसी प्रकार के अपडेट में। धन्यवाद।